हेलो नमस्कार साथियों, मैं आप सबका स्वागत करता हूं आप ही के YouTube channel important MCQ by Sandeep पे। जैसे कि आपको बताया कि हम deled3rdSem की तैयारी कर रहे हैं, उसके अंदर आपका एक मोस्ट इंपॉर्टेंट सब्जेक्ट है सामाजिक अध्ययन शिक्षण, और आज हम इसके अंदर सामाजिक अध्ययन शिक्षण का हमारा पार्ट थ्री है। मैं इसके अंदर आपके साथ तीस महत्वपूर्ण क्वेश्चन डिस्कस करूंगा। आप इस वीडियो को अपने दोस्तों के साथ ज़्यादा से ज़्यादा शेयर कर दो ताकि और भी बच्चे हमसे जुड़ सके। और आइए आज की क्लास आप शुरू करते हैं। और इस वीडियो की पीडीएफ आप हमारे वेबसाइट पर जाकर डाउनलोड कर सकते हैं, जिसका लिंक मैं आपको डिस्क्रिप्शन बॉक्स में प्रोवाइड कर दूंगा। आप वहाँ से बिल्कुल इन वीडियो की पीडीएफ फ्री में डाउनलोड कर सकते हैं। आज का पहला क्वेश्चन है हमारा कि प्लासी का युद्ध किस वर्ष लड़ा गया था। अब हम बताओ कि बैटल ऑफ प्लासी किस वर्ष लड़ी गई थी? 1756 में, 1757 में, 1858 में या 1758 में। इसका क्या आंसर हो जाएगा? इसका आंसर हो जाएगा ऑप्शन बी 1757 में। ठीक है, बैटल ऑफ प्लासी 1757 में लड़ी गई थी और उस समय गवर्नर ऑफ बंगाल कौन था? वो था रॉबर्ट क्लाइव। ठीक है, और नेक्स्ट यानी क्वेश्चन नंबर टू है आपके सामने, ये देखो आंसर भी गिवन है कि किस वर्ष में सिराजुद्दौला ने अंग्रेजों के साथ अलीगढ़ की संधि की थी। अलीगढ़ की संधि अंग्रेजों के साथ किसने की थी? वो की थी सिराजुद्दौला ने। और इसने किस वर्ष में अंग्रेजों के साथ की थी? 1756 में, 1758 में, 1757 में या 1769 में। इसका क्या आंसर हो जाएगा? इसका आंसर हो जाएगा ऑप्शन सी 1757 में। और नेक्स्ट यानी क्वेश्चन नंबर थ्री आपके सामने, बक्सर का युद्ध किस वर्ष लड़ा गया था? अब आप बताओ कि बैटल ऑफ बक्सर ये किस वर्ष लड़ी गई थी? 1769 में, 1764 में, 1766 में या इनमें से कोई नहीं। इसका क्या आंसर हो जाएगा? इसका आंसर हो जाएगा ऑप्शन बी 1764 में। बैटल ऑफ प्लासी यानी प्लासी का युद्ध और बक्सर का युद्ध दोनों पेपर में पूछे जाते हैं, आप याद रख लेना। प्लासी का युद्ध 1757 में और बक्सर का युद्ध 1764 में। और नेक्स्ट यानी क्वेश्चन नंबर फोर था आपके सामने, इलाहाबाद की संधि किस वर्ष हुई थी? अब आप मुझे इलाहाबाद की संधि बताओ ये किस वर्ष हुई थी? 1769 में, 1764 में, 1766 में या 1765 में। इसका क्या आंसर हो जाएगा? इसका आंसर हो जाएगा ऑप्शन डी 1765 में। और नेक्स्ट यानी क्वेश्चन नंबर फाइव है आपके सामने कि इलाहाबाद की संधि किस युद्ध का परिणाम हुई थी? यानी आपको पता होगा कि पहले युद्ध होता था उसके बाद एक संधि होती थी। अब हम बताओ कि जो इलाहाबाद की संधि हुई थी ये किस युद्ध का परिणाम थी? प्लासी का युद्ध, कर्नाटक का प्रथम युद्ध, बक्सर का युद्ध या कर्नाटक का द्वितीय युद्ध। इसका क्या आंसर हो जाएगा? इसका आंसर हो जाएगा ऑप्शन सी बक्सर का युद्ध। ठीक है, बक्सर के युद्ध के बाद इलाहाबाद की संधि हुई थी। और नेक्स्ट यानी क्वेश्चन नंबर सिक्स था आपके सामने कि रॉबर्ट क्लाइव किस वर्ष में भारत आए थे? 1745 में, 1744 में, 1760 में या 1775 में। रॉबर्ट क्लाइव किस वर्ष भारत आए थे? इसका आंसर हो जाएगा ऑप्शन बी 1744 में। ठीक है, और उन्होंने प्रथम शासन किया था 1757 से 1760 में, और प्लासी का युद्ध यानी बैटल ऑफ प्लासी 1757 में लड़ी गई थी। और ये बिहार में शोरे के व्यापार का एकाधिकार शाह आलम अधीन आ गया था, इसलिए बैटल ऑफ प्लासी हुई थी। आप सिर्फ इतना याद रख लेना कि बैटल ऑफ प्लासी 1757 में लड़ी गई थी। और नेक्स्ट यानी क्वेश्चन नंबर सेवन था आपके सामने, डचों ने बंगाल पर किस वर्ष आक्रमण किया था? 1755, 1769 में, 1759 में या 1769 में। डचों ने बंगाल पर किस वर्ष आक्रमण किया था? इसका आंसर हो जाएगा ऑप्शन सी 1759 में। ठीक है, और नेक्स्ट यानी क्वेश्चन नंबर एट था आपके सामने कि 1765 में जब क्लाइव पुनः बंगाल का गवर्नर बना तो उसने मुगल सम्राट शाह आलम और अवध के नवाब से सिराजुद्दौला के साथ किस कौन सी संधि की थी? ठीक है, जो रॉबर्ट क्लाइव था उसने भारत पर दो बार शासन किया था। पहले इसे प्रथम शासन था पंद्रह सेवनटीन फिफ्टी सेवन से लेकर 1760 तक, और द्वितीय शासन यानी दोबारा इसने शासन किया था 1765 से लेकर 1767 तक। और जब ये बंगाल यानी पुनः बंगाल का गवर्नर बना था तो उस समय उसने मुगल सम्राट शाह आलम और अवध के नवाब से सिराजुद्दौला के साथ कौन सी संधि की थी? कानपुर की संधि, इलाहाबाद की संधि, सोनपुर की संधि या इनमें से कोई नहीं। इसका क्या आंसर हो जाएगा? इसका आंसर हो जाएगा ऑप्शन बी इलाहाबाद की संधि। ठीक है, और नेक्स्ट यानी क्वेश्चन नंबर नाइन था आपके सामने कि वारेन हेस्टिंग को किस वर्ष बंगाल का गवर्नर नियुक्त किया था? अब आप बताओ कि जो वारेन हेस्टिंग है उसने उसको किस वर्ष बंगाल का गवर्नर नियुक्त किया था? 1770, 1772, 1775 या 1776 में। इसका क्या आंसर हो जाएगा? इसका आंसर हो जाएगा ऑप्शन बी 1772। ये बंगाल के गवर्नर रहे थे 1772 से लेकर 1774 तक, और इसी समय में फर्स्ट एंग्लो मराठा वार हुई थी जो 1775 से लेकर 1782 तक हुई थी। ठीक है, और ये गवर्नर रहे थे बंगाल के 1772 से लेकर 1779 तक, और इनके दौरान फर्स्ट एंग्लो मराठा वार हुई थी जो 1775 से लेकर 1782 तक चली थी, और सेकंड एंग्लो मराठा वार 1780 से लेकर 1784 तक चली थी। ठीक है, और इन्हीं के समय में ही establishment of supreme court in Calcutta 1774 हुआ था। फाइन, ये सारी बातें आप जरूर याद रख लेना। और नेक्स्ट यानी क्वेश्चन नंबर टेन था आपके सामने कि निम्न में से किस गवर्नर जनरल ने प्रत्येक जिले में मालगुजारी वसूल करने के लिए अंग्रेज कलेक्टर की नियुक्ति की थी? ऐसा किसने किया था? Lord Minto, Lord Cornwallis, Warren Hasting या कोई नहीं। इसका क्या आंसर हो जाएगा? इसका आंसर हो जाएगा ऑप्शन सी वारेन हेस्टिंग। ठीक है, और मैंने आपको इसके कुछ मोस्ट इंपॉर्टेंट पॉइंट भी बताए हैं, आप इसको जरूर याद रख लेना। और नेक्स्ट यानी क्वेश्चन नंबर इलेवन था आपके सामने, लॉर्ड कॉर्नवालिस को किस वर्ष बंगाल का गवर्नर नियुक्त किया था? अब आप बताओ कि जो लॉर्ड कॉर्नवालिस है इसको किस वर्ष में बंगाल का गवर्नर नियुक्त किया था? 1780 में, 1786 में, 1789 में या 1790 में। इसका क्या आंसर हो जाएगा? इसका आंसर हो जाएगा ऑप्शन बी 1786 में। ठीक है, ये 1786 तक से लेकर 1793 तक ये बंगाल के गवर्नर रहे थे और इन्होंने दीवानी कोर्ट जिनको सिविल कोर्ट और सर्किट कोर्ट जिनको क्रिमिनल कोर्ट कहा जाता था, ये इन्होंने सेपरेट करे थे। ठीक है, और इन्होंने आई सी एच स्टार्टेड किया था 1790 में। फाइन, और जिसकी अपॉइंटमेंट ब्रिटिश यानी ब्रिटेन से ही होती थी, इंडियन सिविल सर्विस। ठीक है, आप जरूर याद रख लेना। और नेक्स्ट यानी क्वेश्चन नंबर ट्वेल्थ आपके सामने कि वर्ष 1798 में किसे बंगाल का गवर्नर नियुक्त किया था। अब आप बताओ कि 1798 में निम्न में से किसे बंगाल का गवर्नर नियुक्त किया था? Lord Minto, Lord Cornwallis, Warren Hasting या लॉर्ड वेलेजली। इसका क्या आंसर हो जाएगा? इसका आंसर हो जाएगा ऑप्शन डी लॉर्ड वेलेजली को। ठीक है, लॉर्ड वेलेजली को 1798 में बंगाल का गवर्नर नियुक्त किया था। ठीक है, और इससे पहले जॉन सोरे को बंगाल का गवर्नर नियुक्त किया था। ये ज़्यादा इंपॉर्टेंट नहीं है, बस आप इतना याद रख लेना। और नेक्स्ट यानी क्वेश्चन नंबर थर्टीन था आपके सामने कि सहायक संधि निम्न में से किस गवर्नर जनरल से संबंधित है। अब आप बताओ कि सब्सिडेंस ऑफ अलायंस निम्न में से किस गवर्नर जनरल से संबंधित है? Lord Minto, Lord Cornwallis, Warren Hasting या लॉर्ड वेलेजली। इसका क्या आंसर हो जाएगा? इसका आंसर हो जाएगा ऑप्शन डी लॉर्ड वेलेजली। ठीक है, और इनको 1798 में बंगाल का गवर्नर नियुक्त किया था और ये 1805 तक बंगाल के गवर्नर रहे थे। ठीक है, सहायक संधि होती है कि किसी के अधीन आ जाना। सबसे पहले यानी इस संधि को किसने साइन किया था? वो थे निज़ाम अली, जो निज़ाम ऑफ हैदराबाद थे, उन्होंने 1798 में इसको एक्सेप्ट किया था। उसके बाद मैसूर 1799 में इस संधि को एक्सेप्ट किया था। ठीक है, आप सिर्फ और सिर्फ इतना याद रख लेना। और इसको Bengal tiger, he was famous as Bengal tiger, इसको बंगाल टाइगर के नाम से भी जाना जाता है। ठीक है, और नेक्स्ट यानी क्वेश्चन नंबर फोर्टीन था आपके सामने कि टीपू सुल्तान की मृत्यु किस मैसूर युद्ध में हुई थी? प्रथम, द्वितीय, तृतीय या चतुर्थी। इसका क्या आंसर हो जाएगा? इसका आंसर है चतुर्थ, यानी चौथे मैसूर युद्ध में टीपू सुल्तान की मृत्यु हुई थी। और नेक्स्ट यानी क्वेश्चन नंबर फिफ्टीन था आपके सामने, टीपू सुल्तान की मृत्यु होने के बाद मैसूर के किस शासक ने सहायक संदेश यानी जो सहायक संधि थी उसे अधिकार कर लिया था, यानी उसे स्वीकार कर ली थी? कृष्ण राव, गायकवाड़, किशन देव या कोई नहीं। इसका क्या आंसर हो जाएगा? इसका आंसर हो जाएगा ऑप्शन ए किशन राव ने। ठीक है, ये देखो आंसर भी गिवन। और नेक्स्ट यानी क्वेश्चन नंबर सिक्सटीन था आपके सामने कि विलियम बेंटिंक किस वर्ष भारत का गवर्नर जनरल बना था। अब आपसे विलियम बेंटिंक का बताओ ये किस वर्ष भारत का गवर्नर जनरल बना था। इसका क्या आंसर हो जाएगा? इसका आंसर हो जाएगा 1828 में, यानी 1828 में विलियम बेंटिंक भारत का गवर्नर जनरल बना था। और नेक्स्ट यानी सेवनटीन क्वेश्चन आपके सामने कि बेंटिंक का शासनकाल भारत में कौन सा शासनकाल था, यानी अब बताओ कि इसके शासनकाल के समय में को क्या कहा जाता था। इसका क्या आंसर हो जाएगा?
इसका आंसर हो जाएगा सुधारों का काल। ठीक है, बेंटिक का शासनकाल भारत में कौन सा शासनकाल था? ये था सुधारों का शासनकाल। ठीक है, और ये 1828 से लेकर 1835 तक ये रहा था, जिसमें ये गवर्नर जनरल ऑफ बंगाल रहा था 1828 से 1833 तक। उसके बाद ये गवर्नर जनरल ऑफ इंडिया बन गया था 1833 से लेकर 1835 तक बाय चार्टर एक्ट थर्ड। ठीक है, आप इतना डीपली मत जाना, बस आप इतना याद रख लेना। ठीक है, और नेक्स्ट यानी क्वेश्चन नंबर 18 था आपके सामने, विलियम बेंटिंक ने किस वर्ष एक नया कानून पास किया जिसके द्वारा उसने कलेक्टरों को दो वर्ष की सक्षम कारावास देने की सजा का अधिकार दे दिया था? ये ऐसा कानून इसने किस वर्ष पारित किया था? इसका आंसर हो जाएगा अठारह सौ उनतीस यानी 1829 में। और ऐसा कानून किसने पारित किया था? ये किया था विलियम बेंटिक ने। अब ये सारी बातें जरूर याद रख लेना। और नेक्स्ट यानी क्वेश्चन नंबर 19 था आपके सामने, विलियम बेंटिंक ने न्यायालयों में कार्य करने की जिम्मेदारी किसे सौंप दी थी? अब आप बताओ कि जो विलियम बेंटिंक है उसने न्यायालयों यानी कोर्ट्स में कार्य करने की जिम्मेदारी किसे सौंप दी थी? इसका क्या आंसर हो जाएगा? इसका आंसर हो जाएगा कमिश्नरों को। ठीक है, और नेक्स्ट यानी क्वेश्चन नंबर 20 आपके सामने, विलियम बेंटिंक के शासनकाल के दौरान किसके द्वारा दंड संहिता का निर्माण किया गया था? दंड संहिता का निर्माण किसके शासनकाल के दौरान हुआ था? ये हुआ था विलियम बेंटिंक। और ये किसके द्वारा किया गया था? इसका आंसर हो जाएगा लॉर्ड मैकाले के द्वारा। ठीक है, मैं आपको जो जो क्वेश्चन बताता चलूँ आप सब जरूर याद रख लेना। और नेक्स्ट यानी क्वेश्चन नंबर 21 आपके सामने, किस वर्ष में विलियम बेंटिंक ने कानून पारित कर भारतीयों को उच्च पदों पर नियुक्त के रास्ते खोल दिए थे? जैसे मैंने आपको पहले बताया था कि भारतीयों को उच्च पदों पर नियुक्त नहीं किया जाता था, लेकिन जो ऐसा विलियम बेंटिंक ने किस वर्ष किया था एक कानून पारित करके जिसमें कि भारतीयों को उच्च पदों पर नियुक्त करने के रास्ते खोल दिए थे। इसका क्या आंसर हो जाएगा? इसका आंसर हो जाएगा 1832 में। ठीक है, ऐसा विलियम बेंटिंक ने 1832 में कानून पारित कर दिया था। और नेक्स्ट यानी क्वेश्चन नंबर 22 आपके सामने, विलियम बेंटिंक ने सती प्रथा को किस हत्या का अपराध घोषित कर दिया था? अब आप बताओ कि जो विलियम बेंटिंक है उसने सती प्रथा को किस हत्या का अपराध घोषित कर दिया था? इसका आंसर हो जाएगा नर हत्या। ठीक है, इसने विलियम बेंटिंक ने सती प्रथा को नर हत्या का अपराध घोषित कर दिया था और ही अबोलिश सती प्रैक्टिस इन 1829। फाइन। और नेक्स्ट यानी क्वेश्चन, और नेक्स्ट यानी क्वेश्चन नंबर 23 आपके सामने, लॉर्ड डलहौजी कितने वर्ष तक भारत का गवर्नर के लिए रहा था? अब मैं बताओ कि जो लॉर्ड डलहौजी है वो कितने वर्ष तक भारत का गवर्नर के लिए पद पर रहा था? इसका क्या आंसर हो जाएगा? ये भारत का गवर्नर रहा था 1848 से लेकर 1856 तक। ठीक है, और नेक्स्ट यानी क्वेश्चन नंबर 24 आपके सामने कि सतारा का शासक निसंतान यानी उसकी कोई संतान नहीं थी, इसे अपनी मृत्यु से पहले किस वर्ष में एक लड़के को गोद लिया था? अब मैं बताऊँ कि जो सतारा का शासक था उसने अपनी मृत्यु से पहले किस वर्ष में एक लड़के को गोद लिया था? इसका क्या आंसर हो जाएगा? इसका आंसर हो जाएगा 1848 यानी 1848 में। आपको पता होगा डॉक्ट्रिन ऑफ लैप्स यानी राज्य की हड़प नीति लॉर्ड डलहौजी लेकर आया था, जिसके अंदर कहा गया था कि जिस भी राजा का बेटा नहीं होगा, यानी आपको पता है कि जैसे आपको पता है कि पहले राजा के बेटे को ही राजा बनाया जाता था, वो राजा ये जो अंग्रेज हैं ये उसको हड़प लेंगे। इसलिए जो सतारा जो सतारा था उसके राजा कोई बेटा नहीं था, उसने एक बेटे को गोद लिया था। लेकिन जो डॉक्ट्रिन ऑफ लैप्स यानी राज्य की हड़प नीति है उसके अंदर कहा गया था कि जो गोद लिया बच्चा कभी राजा नहीं बनेगा। और नेक्स्ट यानी क्वेश्चन नंबर ट्वेंटी फाइव है आपके सामने कि किस नागपुर के राजा की मृत्यु अठारह सौ चौवन में हुई थी। अब मान देता हूँ कि उस राजा का नाम बताना है नागपुर का जिसकी मृत्यु अठारह सौ चौवन में हुई थी। इसका क्या आंसर हो जाएगा? इसका आंसर हो जाएगा राजा राघोजी भोसले तृतीय। और नेक्स्ट यानी क्वेश्चन नंबर ट्वेंटी सिक्स है आपके सामने कि मानसूनी प्रदेश किन अक्षांशों के बीच अवस्थित है। अब मैं बताऊँ कि जो मानसूनी प्रदेश है वो किस अक्षांशों के बीच अवस्थित है। इसका क्या आंसर हो जाएगा? इसका आंसर हो जाएगा आठ डिग्री से अट्ठाईस डिग्री अक्षांश तक। और नेक्स्ट यानी क्वेश्चन नंबर ट्वेंटी सेवन है आपके सामने, मानसूनी प्रदेश में कितने सेंटीमीटर तक वर्षा होती है? मानसूनी जो प्रदेश होता है उसके अंदर कितने सेंटीमीटर तक वर्षा होती है? इसका आंसर हो जाएगा चालीस सेंटीमीटर से लेकर दो सौ सेंटीमीटर तक। ठीक है, नेक्स्ट यानी क्वेश्चन नंबर ट्वेंटी एट आपके सामने कि मानसूनी प्रदेशों में लोगों का मुख्य व्यवसाय क्या होता है। अब आप बताओ कि जो मानसूनी प्रदेश होता है उसके अंदर लोगों का मुख्य व्यवसाय क्या होता है। इसका क्या आंसर हो जाएगा? इसका आंसर हो जाएगा कृषि व पशुपालन। और फाइन। और नेक्स्ट यानी सेकंड लास्ट क्वेश्चन आपके सामने कि थाईलैंड में किसके निक्षेप मिलते हैं। अब आप बताओ कि जो थाईलैंड है वहाँ पे निम्न में से किसके निक्षेप मिलते हैं। इसका क्या आंसर हो जाएगा? इसका आंसर हो जाएगा टिन। ठीक है, और नेक्स्ट यानी लास्ट क्वेश्चन हमारा, जिसका आंसर आप सब बच्चे मुझे कमेंट बॉक्स में देंगे और कल मैं आपके साथ क्वेश्चन जरूर टैली करूंगा कि उष्ण मरुस्थलीय प्रदेश उत्तरी व दक्षिणी गोलार्ध में कितने अक्षांशों के बीच अवस्थित है। अब सारे बच्चे मुझे इसका बताएंगे कि जो उष्ण मरुस्थलीय प्रदेश है वो उत्तरी, सबसे पहले आपने याद रखना है, वो उत्तरी और दक्षिणी गोलार्ध में स्थित है और वो इनके इन दोनों गोलार्ध में कितने अक्षांशों के बीच अवस्थित है। फाइन, आज की वीडियो में बस इतना ही। मुझे आशा है कि आपको वीडियो अच्छी लगी होगी। अगर आपको वीडियो अच्छी लगी है तो आप इस वीडियो को लाइक करो, ज़्यादा से ज़्यादा अपने दोस्त के साथ शेयर करो ताकि और भी बच्चे हमसे जुड़ सके और हम बहुत ही जल्दी अपनी नेक्स्ट वीडियो में मिलेंगे। जय हिंद, जय Bharat। Thank you and have a nice day.